तो हमारे चैनल की एक बिल्कुल ही नई वीडियो के अंदर आप सबका स्वागत है। आज हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उस मूवी का नाम है munjya, और ये munjya movie इंडिया में आज रिलीज हुई है। और इसको लेकर खास बात तो ये है कि इस वाली मूवी को भी उन्हीं मेकर्स ने बनाया है जिन्होंने स्त्री मूवी को बनाया था, और इसीलिए munjya movie के अंदर भी हॉरर के साथ साथ कॉमेडी भी है। इसके साथ ही अगर बात करें मूवी की स्टोरी की तो स्टोरी भी काफी अच्छी है, और इसीलिए आज की इस वीडियो के अंदर मैं इसी munjya movie की स्टोरी को डिटेल से एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ और आपको इस मूवी की पूरी कहानी बताने जा रहा हूँ ताकि आप सभी घर बैठे इस पूरी मूवी को एंजॉय कर सकें। तो इसी बात पे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स के अंदर munjya जरूर लिखें, या फिर अगर आप चाहें तो गुड, वेरी गुड या फिर ऐसे किसी और वर्ड को भी लिख सकते हैं। और ये सब इसीलिए ताकि हमें भी ये पता चल सके कि आपको वीडियो पसंद आई है। तो फिर आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस मूवी की स्टार्टिंग होती है कोंकण से, जो कोंकण महाराष्ट्र के अंदर है। और यहाँ पर जब कहानी शुरू होती है तब साल होता है 1952। महाराष्ट्र के कोंकण के गांव के अंदर हम ये देखते हैं कि वहाँ पर एक छोटा सा बच्चा होता है जिसका नाम गोटिया होता है और उसकी उम्र 10 से 12 साल होती है। और गोटिया इस गाँव में अपनी माँ और अपनी छोटी बहन के साथ रहता था, और गोटिया की बहन उससे 1-2 साल छोटी होती है। यहीं पर गोटिया जिस घर में रहता था उसके बगल वाले घर में कुछ और लोग रहते थे, और यहीं पर एक लड़की रहती थी जिसका नाम था मुन्नी, और गोटिया मुन्नी से प्यार करता था। लेकिन फर्क ये था कि जहाँ गोटिया की उम्र 10 से 12 साल थी वहीं पर मुन्नी उससे 7 साल बड़ी थी, और इसीलिए मुन्नी की उम्र 18-19 साल थी। लेकिन गोटिया तब भी मुन्नी से प्यार करता था और वो ये चाहता था कि उसकी शादी मुन्नी से हो जाए। लेकिन मुन्नी के घर वाले उसकी शादी फिक्स कर देते हैं। लेकिन जिससे मुन्नी की शादी फिक्स होती है वो जिस दिन मुन्नी से शादी करने आता है उसी दिन गोटिया उस दुल्हन के खाने में चूहे मारने का जहर डाल देता है। हालांकि उस खाने से दूल्हा बच तो जाता है, लेकिन इस बारे में बाकी सबको पता चल जाता है। और जैसी गोटिया की मां इस बात को जानती है वैसी वो गोटिया को पकड़ के अपने घर में लाती है और गोटिया को मारने के लिए एक बड़ा सा चाबुक निकालती है और उस चाबुक से गोटिया को बहुत मारती है। और यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि वैसे तो गोटिया किसी से नहीं डरता है, लेकिन उसे अपनी माँ के चाबुक से बहुत डर लगता है। हालांकि उसी दिन मुन्नी की शादी हो जाती है और वहीं पर जो गोटिया की माँ होती है वो उसी दिन गोटिया का मुंडन भी करवा देती है। और वैसे तो जैसी मुन्नी की शादी होती है वैसी वो अपने दूल्हे के साथ चली जाती है। लेकिन हम ये देखते हैं कि गोटिया अभी मुन्नी को याद करता है और वो अभी भी ये सोचता है कि वो किसी तरह से मुन्नी से शादी कर ले। अब इसके लिए गोटिया ये फैसला करता है कि वो मुन्नी को हासिल करने के लिए काला जादू करेगा और काला जादू करके वो मुन्नी पर वशीकरण करेगा, जिसके पास मुन्नी उसके पास आ जाएगी और फिर वो और मुन्नी दोनों शादी कर लेंगे। और वैसे भी यहाँ तक गोटिया के बारे में जानने के बाद ही आप सभी ये समझ ही गए होंगे कि गोटिया कोई आम बच्चा नहीं था, बल्कि वो बेसिकली एक साइको बच्चा था जिसके मन में मुन्नी को पाने का ऑब्सेशन था। अब इधर गोटिया जैसी काला जादू करने का फैसला करता है वैसे ही वो अपनी छोटी बहन को अपने साथ लेता है और गांव के पास के एक जंगल में चला जाता है। हमें पता लगता है कि गांव के पास जो ये जंगल है इस जंगल का नाम चिंटुकवाड़ी है और क्योंकि ये गांव से दूर है इसीलिए आमतौर पर यहाँ जल्दी कोई नहीं आता है। गोटिया यहाँ पर अपनी छोटी बहन को रात के समय पर लाता है और यहाँ पर आकर एक बड़े से बरगद के पेड़ के नीचे बैठ जाता है और वहाँ बैठकर काला जादू करने लगता है। और फिर इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि गोटिया अपनी छोटी बहन पर हमला कर देता है और एक चाकू से उसे मारने की कोशिश करता है। लेकिन गोटिया की छोटी बहन उसे रोकती है और उससे पूछती है कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रहा है और वो अपनी छोटी बहन को क्यों मारना चाहता है, जिस पर गोटिया उसे बताता है कि उसे अपने काला जादू के अंदर एक लड़की की बलि देनी पड़ेगी और इसलिए यहाँ पर वो उसे मारकर उसकी बलि देगा। और फिर गोटिया के हिसाब से जैसे उसका काला जादू पूरा होगा वैसी मुन्नी उसके पास आकर उससे शादी कर लेगी। लेकिन यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जब गोटिया अपनी छोटी बहन पर हमला करके उसे मारने की कोशिश करता है, तभी उसकी छोटी बहन अपना बचाव करती है और वो गोटिया को धक्का मारती है, जिसके बाद जैसी गोटिया को धक्का लगता है वैसे उसका सर सीधा बरगद के पेड़ पर टकराता है और सर टकराने की वजह से गोटिया का सर फट जाता है और उसके सर से बहुत सारा खून निकलने लगता है और देखते ही देखते कुछ ही पलों के अंदर गोटिया की मौत हो जाती है। लेकिन ये सब देखकर गोटिया की जो छोटी बहन होती है वो जल्दी से भागकर गाँव जाती है और अपनी मदर के साथ साथ सारे गाँव वालों को वहाँ पर ले आती है। वहाँ पर आने के बाद ही सारे लोग गोटिया की हालत देखते हैं, लेकिन तभी गाँव के जो मुख्य पंडित होते हैं वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा अनर्थ हो गया है, क्योंकि असल में गोटिया एक ब्राह्मण परिवार का लड़का है और अभी कुछ ही दिन पहले उसका मुंडन भी हुआ है, लेकिन गोटिया का मुंडन हुए दस दिन भी पूरे नहीं हुए हैं और यहाँ पर गोटिया की अकाल मृत्यु हो गई है और इसीलिए गाँव के सारे मुख्य पंडित बताते हैं कि अब गोटिया मरने के बाद ब्रह्म राक्षस बनने वाला है और हो सकता है कि ब्रह्म राक्षस बनने के बाद वो गाँव वालों का बुरा करे और इसीलिए उन सबको गोटिया को यहीं पर रोकना होगा। इसके लिए गाँव वाले गोटिया को उसी पेड़ के नीचे दफना देते हैं जिस बरगद के पेड़ के नीचे गोटिया की मौत हुई थी और फिर उसे दफनाने के बाद ही वो जो सारे मुख्य पंडित होते हैं वो मंत्रों का इस्तेमाल करके उस पूरे पेड़ को बांध देते हैं ताकि गोटिया उस पेड़ से कहीं भी दूर न जा सके और उसकी आत्मा जो कि ब्रह्म राक्षस बन चुकी है वो हमेशा के लिए वहाँ पर कैद होकर रह जाए। हालांकि यहीं पर हम ये भी जानते हैं कि गोटिया जिस हालत में मरा है उस हालत में मरने वाले को munjya कहते हैं, जिसका मतलब अब गोटिया munjya बन चुका है। अब इसके बाद ही कई साल बीत जाते हैं और बहुत सालों के बाद हम सीधा पुणे शहर को देखते हैं, जो पुणे शहर भी महाराष्ट्र के अंदर ही है, लेकिन ये कोनकान और उसके गांव से काफी दूर है। यहाँ पुणे के अंदर हम मूवी के मेन कैरेक्टर को देखते हैं जिसका नाम है बिट्टू और बिट्टू इस पुणे शहर के अंदर अपनी मदर और ग्रैंड मदर के साथ रहता है, यानी कि माँ और दादी के साथ। इसके साथ ही हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू के फादर की कई साल पहले ही मौत हो चुकी है और उसकी जो मदर है वो एक ब्यूटी पार्लर चलाती है और उससे वो लोग काफी अच्छा पैसा कमाते हैं एंड उनकी फैमिली काफी अच्छे से चल रही है और अपनी फैमिली के अंदर बिट्टू, उसकी मदर और उसकी दादी तीनों काफी खुश हैं। साथ ही साथ हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू भी अपनी मदर की उनकी काम में हेल्प करता है और बिट्टू को भी लड़कियों के बाल काटना और उनका मेकअप करना काफी अच्छे से आता है। यहीं पर हम देखते हैं कि बिट्टू की एक दोस्त होती है जो कि उसके बगल वाले घर में रहती है और बिट्टू के इस वाली दोस्त का नाम होता है बेला और ये बेला जो कि एक लड़की होती है वो बिट्टू की बचपन की दोस्त होती है और ये दोनों बचपन से एक साथ खेल कूद कर बड़े हुए हैं। यहाँ पर बेला बिट्टू से मिलने आती है और वह बिट्टू से अपने बॉयफ्रेंड को भी मिलवाती है और हम ये देखते हैं कि बेला के बॉयफ्रेंड का नाम कुबा होता है और वो एक अंग्रेज होता है, लेकिन बिट्टू को बेला के बॉयफ्रेंड से मिलकर खुशी नहीं होती क्योंकि असलियत में बिट्टू मन ही मन बेला से प्यार करता है, लेकिन उसने कभी भी बेला से ये बात बोली नहीं है। हालांकि यहीं पर हम ये देखते हैं कि बिट्टू को उसके मन में अचानक से वही पेड़ दिखता है जिस बरगद के पेड़ के नीचे munjya को कैद करके रखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पर बिट्टू ये भी देखता है कि इस बरगद के पेड़ के ऊपर एक राक्षस जैसा बच्चा है जो कि उसे अपने पास बुला रहा है और यहाँ बिट्टू ये भी सोचता है कि उसे एक ख्याल बचपन से आ रहे हैं और वो हमेशा अपने मन में इसी पेड़ को देखता है। लेकिन यहाँ बिट्टू इन सारी बातों को इग्नोर करता है और वो अपने घर से बाहर निकलकर अपने दोस्त से मिलने जाता है। हम ये देखते हैं कि बिट्टू का एक बेस्ट फ्रेंड होता है जो कि एक सरदार होता है और उसका नाम स्पीलबर्ग होता है। अब वैसे तो रियल में इसका नाम स्पीलबर्ग नहीं होता, लेकिन अब क्योंकि बिट्टू के सरदार दोस्त को वीडियो शूट करने का काफी शौक होता है इसीलिए वो अमेरिका के फिल्म मेकर स्पीलबर्ग से इंस्पायर होकर अपना खुद का नाम भी स्पीलबर्ग रख लेता है। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि बिट्टू अपनी लाइफ में काफी खुश होता है, लेकिन फिर एक दिन अचानक से बिट्टू को उसके चाचा की बेटी का फोन आता है, यानी कि उसकी कजन सिस्टर का, जिसका नाम होता है रुक्कू।
फोन पर रुक्कू बिट्टू से कहती है कि उसके घर वालों ने उसकी शादी फिक्स कर दी है और इसीलिए अब कुछ ही दिनों के अंदर उसकी सगाई होने वाली है। इसीलिए वो ये चाहती है कि बिट्टू अपनी फैमिली के साथ उसकी सगाई में आए। वो बताती है कि उसने बिट्टू की माँ को और दादी माँ को दोनों को इन्विटेशन दे दिया है और इसीलिए वो बिट्टू को भी पर्सनली बोल रही है। इसीलिए वो ये चाहती है कि उसकी सगाई में सब लोग आए। और फिर इसीलिए इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि बिट्टू, उसकी मदर और उसकी ग्रैंड मदर तीनों ये फैसला करते हैं कि वो तीनों रुक्कू की सगाई में जाएंगे। हालांकि यहीं पर हम ये नोटिस करते हैं कि बिट्टू की मदर इस बात को सुनकर काफी ज्यादा नाराज हो जाती है और वो बिट्टू की ग्रैंड मदर से कहती है कि वो बिट्टू को लेकर रुक्कू की सगाई में नहीं जाना चाहती, क्योंकि वो जब भी बिट्टू को लेकर गाँव जाती है तब हमेशा बिट्टू की तबीयत खराब हो जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी हम ये देखते हैं कि वो तीनों गाँव जाने का प्लान करते हैं और वो तीनों गाँव जाने के लिए निकल जाते हैं। आगे हमें पता लगता है कि रुक्कू और उसके पेरेंट्स यानी कि बिट्टू के चाचा की फैमिली कोनकान के उसी गाँव में रहते हैं जिस गाँव में munjya रहता था। और अब क्योंकि बिट्टू munjya के गाँव से जुड़ा हुआ था और उसे हमेशा ही munjya के ख्याल भी आते थे, इसीलिए यहाँ पर यह सब देख के हमें ये तो क्लियर हो जाता है कि हो ना हो बिट्टू का munjya से कोई ना कोई कनेक्शन तो जरूर है। हालांकि इन सब के बाद ही बिट्टू और उसकी फैमिली सीधा गाँव पहुंचते हैं और कोनकान के गाँव में आकर वो लोग सीधा अपने चाचा के घर जाते हैं। बिट्टू जब चाचा के घर पहुंचता है तब वहाँ पर उसके चाचा की फैमिली उन सबको देखकर काफी खुश होती है। लेकिन हम यहाँ पर यह भी नोटिस करते हैं कि बिट्टू का जो चाचा है वो बिट्टू को और उसकी मदर को दोनों को ही नापसंद करता है और वो इसीलिए क्योंकि बिट्टू के चाचा का ऐसा मानना है कि उसके बड़े भाई की मौत बिट्टू और उसकी मदर की वजह से हुई है। और इसीलिए हम ये देखते हैं कि यहाँ पर घर के अंदर बिट्टू के चाचा बिट्टू की मोम को थोड़ा बुरा भला कहते हैं, जिस वजह से उन दोनों के बीच आर्गुमेंट हो जाती है। लेकिन इसी आर्गुमेंट की वजह से बिट्टू के चाचा को और ज्यादा गुस्सा आता है और वो गुस्से में आकर बिट्टू को उसके डैड की मौत के बारे में बताने लगता है। अब यहाँ पर हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू को अब तक ये पता नहीं होता है कि उसके डैड की मौत कैसे हुई थी, क्योंकि उसकी मदर और दादी ने इस बारे में उसे कभी कुछ नहीं बताया था। लेकिन यहाँ पर बिट्टू का चाचा गुस्से में आकर बिट्टू को सब कुछ बताने लगता है और वो बिट्टू से कहता है कि यहाँ हमारे गाँव के पास ही एक जंगली एरिया है जिसका नाम है चिंटुकवाड़ी और वो चिंटुकवाड़ी हमारी पुश्तैनी जगह है। लेकिन उसी चिंटुकवाड़ी के अंदर एक बरगद का पेड़ है जो कि शापित है, क्योंकि बहुत साल पहले वहाँ पर एक लड़का मर गया था और अब गाँव वालों का ऐसा मानना है कि वो munjya बन गया है, इसीलिए उसके डर से रात को वहाँ पर कोई भी नहीं जाता है। लेकिन आज से काफी साल पहले उसके बड़े भाई ने यानी कि बिट्टू के फादर ने उस चिंटुकवाड़ी को बेचने की कोशिश की थी। लेकिन अब क्योंकि उसके शापित होने के किस्से सबको पता है, इसीलिए कोई भी चिंटुकवाड़ी को खरीदने को तैयार नहीं था, क्योंकि सबके मन में उस पेड़ का और munjya का डर था। और इसी वजह से उसके बड़े भाई ने डिसाइड करा कि वो चिंटुकवाड़ी से उस पेड़ को ही काट देगा। लेकिन जैसे उसका बड़ा भाई उस पेड़ को काटने गया ताकि पेड़ के कटने के बाद ही वो ये साबित कर सके कि ना तो वो पेड़ शापित है और ना ही वहाँ पर कोई munjya है, लेकिन जैसे उसका बड़ा भाई पेड़ को काटने गया वैसे अचानक से उसकी मौत हो गई और वो पास के समुद्र के अंदर डूब गया। और फिर इसके आगे बिट्टू का चाचा बिट्टू से कहता है, बिट्टू तुम जानते हो कि तुम्हारे पापा ने ये सब किसके लिए किया था? तुम्हारे पापा ने ये सब किया था तुम्हारी माँ के लिए, क्योंकि तुम्हारे पिता को तुम्हारी माँ का ब्यूटी पार्लर बड़ा करना था और उसे एक बढ़िया सा ब्यूटी पार्लर खोल के देना था और इसी काम के लिए उन्हें पैसे चाहिए थे जिसके लिए वो चिंटुकवाड़ी बेचना चाहते थे। लेकिन उन समय उनकी मौत हो गई और इसीलिए उस दिन के बाद से मैं तुम्हारी माँ से बहुत नफरत करता हूँ, क्योंकि मेरा ये मानना है कि उन्हीं की वजह से मेरे बड़े भाई की मौत हुई है। और हाँ बिट्टू, क्योंकि तुम इस औरत के बेटे हो इसीलिए मुझे तुमसे भी नफरत है। अपने चाचा के मुंह से इन सारी बातों को सुनकर बिट्टू रोने लगता है और इसीलिए रोते हुए वो सीधा घर के बाहर आता है और बाहर आकर सीधा स्कूटी उठाता है और वहां से डायरेक्टली चिंटुकवाड़ी चला जाता है। और चिंटुकवाड़ी पहुंचकर वो उसी बरगद के पेड़ के आगे आ जाता है जहाँ पर उसके फादर की मौत हुई थी। इधर बाकी के घर वाले भी बिट्टू को ढूंढने लगते हैं और बिट्टू के चाचा जानकारी के लिए सारे गाँव वालों को फोन करते हैं, जिसके बाद उसके चाचा को पता लगता है कि गाँव के एक आदमी ने बिट्टू को चिंटुकवाड़ी में जाते हुए देखा था। बिट्टू का चाचा ये बात जानने के बाद ही परिवार वालों को बिट्टू के बारे में बताता है और वो सबसे कहता है कि बिट्टू चिंटुकवाड़ी के अंदर है। बट ये सुनकर बिट्टू के दादी बिट्टू के चाचा से कहती है कि वो जल्दी से चिंटुकवाड़ी जाए और बिट्टू को बचा कर लाए, लेकिन बिट्टू का चाचा ऐसा करने से मना कर देता है और वो बिट्टू की दादी से यानी कि अपनी माँ से कहता है कि रात के टाइम पर चिंटुकवाड़ी में कोई नहीं जाता है और इसीलिए वो भी वहाँ पर नहीं जाएगा। लेकिन ये सुनने के बाद ही बिट्टू की दादी ये फैसला करती है कि वो खुद ही चिंटुकवाड़ी में जाएगी और बिट्टू को बचा कर लाएगी, क्योंकि बिट्टू की दादी ये जानती थी कि चिंटुकवाड़ी में जाने से बिट्टू की जान को खतरा हो सकता है। हालांकि चिंटुकवाड़ी जाने से पहले हम ये देखते हैं कि बिट्टू की दादी अपना एक बक्सा खोलती है और बक्से के अंदर से एक चाबुक निकालती है और फिर यहाँ पर हम ये नोटिस करते हैं कि ये बिल्कुल वही चाबुक होता है जिस चाबुक का इस्तेमाल करके munjya की माँ उसे मारा करती थी। हालांकि फिर इसके बाद ही हम ये भी जान जाते हैं कि असल में बिट्टू की जो दादी है वो munjya की छोटी बहन है, यानी कि वही छोटी बहन जिसे munjya ने मारने की कोशिश करी थी, लेकिन उस रात वो खुद ही मारा गया था। और इसके साथ ही यहीं पर हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू के ख्यालों में उसे हर बार munjya और वो बरगद का पेड़ भी इसीलिए दिखते हैं क्योंकि बिट्टू munjya के वंशज का है और बिट्टू के अंदर भी munjya के परिवार का ही खून है और इसीलिए munjya अपने परिवार के लोगों को देख सकता है। यहाँ पर बिट्टू की दादी यानी कि munjya की बहन ये जानती थी कि munjya को अगर किसी से डर लगता है तो वो डर लगता है सिर्फ उसकी माँ के चाबुक से और इसीलिए इसी चाबुक से उसे कंट्रोल किया जा सकता है। और इसीलिए यहाँ पर बिट्टू की दादी इस चाबुक को लेती है और चाबुक लेकर सीधा चिंटुकवाड़ी जाती है। चिंटुकवाड़ी पहुंचते ही जैसी वो बरगद के पेड़ के सामने आती है वैसी बिट्टू की दादी देखती है कि उस बरगद के पेड़ के ऊपर munjya बैठा है, जो कि बिट्टू की दादी को देखते ही पहचान जाता है कि वो उसकी छोटी बहन है और इसलिए munjya उस पर हंसता है और वो उससे कहता है कि उसकी छोटी बहन तो अब बहुत बूढ़ी हो गई है। लेकिन यहीं पर बिट्टू की दादी munjya से यानी कि अपने बड़े भाई से कहती है कि दादा प्लीज वो उसके पोते को छोड़ दे। अब यहाँ पर आप सब जानते होंगे कि मराठी के अंदर बड़े भाई को दादा कहते हैं, इसीलिए यहाँ पर बिट्टू की दादी munjya को दादा कहती है। अगले पल बिट्टू की दादी देखती है कि munjya ने अपने बरगद के पेड़ की शाखाओं से बिट्टू को बांध रखा है और इसलिए बिट्टू की दादी जैसी बिट्टू को देखती है वैसी वो वहाँ जाती है और वो बिट्टू को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन munjya ने टहनियों से बिट्टू को बांधा होता है और इसलिए बिट्टू की दादी उन पर चाबुक मारती है। और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि चाबुक के मार से न सिर्फ munjya डरता है बल्कि इस चाबुक की मार से munjya को नुकसान भी होता है और इसीलिए munjya जल्दी से बिट्टू को छोड़ देता है, जिसके बाद बिट्टू की दादी बिट्टू को लेकर वहाँ से जाने लगती है। लेकिन जैसी वो लोग जा रहे होते हैं वैसे munjya बिट्टू के पास आता है और वो उसकी पीठ पर अपना हाथ चिपका देता है। पर यह देखकर बिट्टू की दादी फिर से munjya को मारती है, जिसके बाद चाबुक के लगते ही munjya उसे छोड़ देता है और वो फिर से पेड़ पर चला जाता है। इसके बाद ही बिट्टू की दादी जल्दी से उसे लेकर चिंटुकवाड़ी से बाहर आती है और वहाँ से काफी दूर आने के बाद ही बिट्टू उनसे पूछता है कि दादी आखिर ये सब क्या है, वो कौन था और आप उसे कैसे जानती थी और आखिर आपको ये कैसे पता था कि उसे इसी चाबुक से डर लगता है। इन सब बातों को सुनने के बाद ही बिट्टू की दादी उसे सब कुछ बताती है और वो उसके सामने सारी सच्चाई को रख देती है, जिसके बाद बिट्टू ये जान जाता है कि वो munjya असल में उसकी दादी का बड़ा भाई है और उसने अब तक क्या क्या किया है। munjya के बारे में सब कुछ जानने के बाद ही बिट्टू भी काफी डर जाता है, लेकिन बिट्टू की दादी उससे कहती है कि उसे अब डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि munjya उस पेड़ से दूर कहीं नहीं जा सकता है और इसीलिए बिट्टू को भी बस इस बात का ध्यान रखना है कि वो फिर से कभी भी उस पेड़ के पास न जाए। लेकिन इसके अगले पल में हम ये देखते हैं कि munjya बिट्टू के सामने खड़ा होता है और वो इस टाइम पर उसकी दादी के पीछे होता है। munjya को देखकर बिट्टू हक्का बक्का हो जाता है क्योंकि कुछ टाइम पहले उसकी दादी ने उससे बोला था कि munjya उस पेड़ से दूर कहीं नहीं जा सकता है, लेकिन अब वो उनके पास आ चुका है और इसीलिए वहां पर आते ही munjya सीधे बिट्टू की दादी की गर्दन पकड़ता है और वो झटके से उनकी गर्दन तोड़ के उन्हें मार देता है। और फिर यहीं पर ही हम ये समझ जाते हैं कि असल में बिट्टू के जाने से पहले munjya ने जब उसकी पीठ पर हाथ चिपकाया था तब उसके जरिए उसने बिट्टू की पीठ पर अपना निशान छोड़ दिया था और इसीलिए बिट्टू के माध्यम से उसने अपने आप को बरगद के पेड़ से आजाद कर लिया एंड that's why वो कहीं भी मूव कर सकता है। लेकिन ये सब देखने के बाद ही बिट्टू बेहोश हो जाता है और फिर इसीलिए कुछ टाइम बाद ही गांव वाले उसे ढूंढते हुए आते हैं और वो बिट्टू को लेकर सीधा हॉस्पिटल जाते हैं। हॉस्पिटल आकर बिट्टू की आंखें खुलती हैं और तब बिट्टू ये पूछता है कि उसकी दादी कैसी है, जिस पर उसके घर वाले उसे बताते हैं कि वहाँ चिंटुकवाड़ी से थोड़ी सी दूरी पर उसकी दादी की लाश मिली है, जिसका मतलब उसकी दादी मर चुकी है। हालांकि पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की है और इसीलिए पुलिस का ऐसा मानना है कि शायद से उसकी दादी फिसल कर गिर गई होगी और इसीलिए उनकी मौत हो गई होगी। लेकिन असल में बिट्टू इस बात को जानता था कि उसकी दादी की मौत गिरने से नहीं हुई है, बल्कि उसकी दादी को munjya ने मारा है। हालांकि बिट्टू इतना ज्यादा डरा होता है कि वो इस बारे में किसी को भी बता नहीं पाता है। लेकिन इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि बिट्टू के जो चाचा होते हैं वो बिट्टू की मदर से झगड़ा करने लगते हैं और वो फिर से बिट्टू की मदर को ब्लेम करते हैं कि पहले उसकी वजह से उसका भाई मर गया और अब उस औरत की वजह से उसकी माँ भी मर गई। लेकिन ये सब सुनकर बिट्टू की मदर को गुस्सा आता है और इसीलिए वो बिट्टू को लेकर उस गाँव से निकल जाती है और बस पकड़ के सीधा पुणे आने लगती है। लेकिन बस में हम ये देखते हैं कि बिट्टू की पीछे वाली सीट पर munjya होता है और बिट्टू भी जैसी munjya को देखता है वैसे ही वो बहुत डर जाता है। हालांकि यहाँ पर munjya बिट्टू को बताता है कि उसे सिर्फ और सिर्फ बिट्टू देख सकता है और कोई भी नहीं, और वो इसीलिए क्योंकि बिट्टू की रगों में उसका खून दौड़ रहा है। हालांकि munjya को देखकर बिट्टू काफी ज्यादा डर जाता है, लेकिन अचानक से munjya गायब हो जाता है। और फिर आगे हम ये देखते हैं कि बिट्टू अपने घर आ चुका है। लेकिन घर आने के बाद जैसी रात होती है और बिट्टू सोने जाता है वैसे munjya उसके रूम में आ जाता है और वो बिट्टू से कहने लगता है कि मुन्नी को ढूंढो, मुन्नी को ढूंढो। लेकिन बिट्टू को उसकी बातें समझ नहीं आती और वो सिंपली उससे डरने लगता है। और अब क्योंकि बिट्टू munjya के लिए उसकी बातें नहीं मान रहा था इसीलिए munjya उसे पीटने लगता है। वो कभी बिट्टू को बिस्तर से गिरा देता है, कभी उसे उठाकर दीवार पे फेंक देता है और कभी तो उसके ऊपर अलमारी गिरा देता है। लेकिन इन सब के बाद ही बिट्टू ये समझ जाता है कि munjya उससे किसी मुन्नी को ढूंढने के लिए कह रहा है। लेकिन बिट्टू ऐसा करने से मना कर देता है और वो सिंपली munjya से कहता है कि उसने उसकी दादी को मार दिया है और इसीलिए वो उसकी कोई बात नहीं मानेगा। लेकिन बिट्टू जैसे ऐसा बोलता है वैसे munjya जल्दी से बिट्टू की मदर के पास जाता है और बिट्टू की मदर इस टाइम पर घर के बाहर खड़ी होकर बातें कर रही होती है। लेकिन तभी जहाँ पर बिट्टू की मदर खड़ी होती है उसके पास ही एक स्ट्रीट लैंप होता है और munjya उसी लैंप पर चढ़ जाता है और उसे तोड़कर बिट्टू की मदर के ऊपर गिरा देता है। लेकिन लकीली वो लैंप बगल में गिरता है और इसलिए बिट्टू की मदर को कुछ भी नहीं होता है। लेकिन ये देखकर अब बिट्टू बहुत ज्यादा डर जाता है और इसीलिए वो munjya से कहता है कि वो जैसा बोलेगा वो वैसा ही करेगा। लेकिन munjya उससे कहता है कि वो उसके पास रात को आया करेगा और इसीलिए उसे मुन्नी को रात को ढूंढना पड़ेगा। एंड इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि बिट्टू को ना चाहते हुए भी रोज रात को अपनी नींद खराब करनी पड़ती है और घर के बाहर घूम घूम कर मुन्नी को ढूंढना पड़ता है। और इस पूरे टाइम के दौरान munjya उसके कंधे पर बैठा रहता है और जहाँ भी बिट्टू थोड़ा सा रुकता है और आराम करता है वहीं पर munjya कभी उसे परेशान करने के लिए मारने लगता है और कभी कभी वो उसके सामने दूसरों को मारने लगता है। इसलिए बिट्टू को परेशान होकर भी munjya की बातें माननी पड़ती हैं। बिट्टू इन सबसे परेशान हो जाता है और इसलिए कुछ दिन बाद ही वो अपने सरदार दोस्त को सब कुछ बता देता है, यानी कि स्पीलबर्ग को। और वैसे तो स्पीलबर्ग को munjya दिखाई नहीं देता, लेकिन वो munjya की बातें सुन पाता है, इसलिए उसे भी बिलीव हो जाता है कि बिट्टू को सच में munjya परेशान कर रहा है। बिट्टू स्पीलबर्ग से कहता है कि उन्हें किसी मुन्नी को ढूंढना है क्योंकि उस munjya को मुन्नी को ढूंढकर उसे शादी करनी है और उसके बाद ही हमारा पीछा छोड़ेगा। अब इसके बाद ही वो दोनों दिमाग लगाते हैं और स्पीलबर्ग बिट्टू से कहता है कि munjya उसके गांव का था, इसलिए हो सकता है कि मुन्नी भी उसके गांव की ही हो। और फिर ये बात सुनते बिट्टू सीधा रुकू को फोन करता है, यानी कि अपनी कजन सिस्टर को, और उससे ये जानने की कोशिश करता है कि आज से सालों पहले मुन्नी नाम की गांव में कौन सी लड़की थी। रुकू उसे पता करके बताती है कि असल में उनके घर के बगल में घर है जिस घर में सालों पहले एक मुन्नी नाम की लड़की रहती थी, लेकिन शादी होने के बाद ही मुन्नी यहाँ से चली गई थी। लेकिन रुक्कू बिट्टू को उसकी फोटो भेजती है, लेकिन बिट्टू और स्पीलबर्ग जैसी मुन्नी की बचपन की फोटो देखते हैं वैसी वो दोनों नोटिस करते हैं कि मुन्नी अपने बचपन की फोटो में बिल्कुल वैसी ही लग रही थी जैसी बिट्टू की दोस्त बेला अपने बचपन में लगती थी। और इसीलिए यहीं से बिट्टू और स्पीलबर्ग को ये शक होता है कि शायद से हो सकता है कि मुन्नी और बेला का कोई ना कोई कनेक्शन हो। और फिर इसके लिए जैसी वो लोग तहकीकात करते हैं वैसे उन्हें पता लगता है कि असल में मुन्नी और कोई नहीं बल्कि बेला की दादी है। और सालों पहले जब गांव में मुन्नी की शादी हुई थी तब शादी के बाद ही वो पुणे आकर यहाँ पर बस गई थी, जिसका मतलब बेला और उसकी दादी मुन्नी बिट्टू के बगल में ही रहती है। ये जानने के बाद ही बिट्टू munjya को बताता है कि उसकी मुन्नी उसके बगल में रहती है और फिर ये बोलकर वो munjya को उसके पास ले जाता है। लेकिन जैसे munjya देखता है कि उसकी मुन्नी अब बूढ़ी हो चुकी है वैसे वो उससे शादी करने से मना कर देता है। लेकिन तभी वो बेला को देख लेता है और क्योंकि बेला भी काफी हद तक उसके दादी जैसी दिखती थी, इसीलिए munjya को यहाँ पर बेला से प्यार हो जाता है। और अब वो बिट्टू से कहता है कि वो बेला से शादी करेगा, लेकिन ये सुनकर बिट्टू मना कर देता है और वो munjya से कहता है कि वो ऐसा कभी नहीं होने देगा और बेशक से munjya उसकी जान ले ले, लेकिन वो इस काम में उसकी कोई हेल्प नहीं करेगा। पर यह सुनते ही munjya बिट्टू से कहता है कि अगर उसने उसकी मदद नहीं करी तो वो बिट्टू के सामने उसके चाहने वालों को मार देगा। वो बिट्टू की मदर को मार देगा, उसके सरदार दोस्त को मार देगा, बेला को मार देगा और बाकियों को भी मार देगा। और इसीलिए munjya की बातें सुनकर बिट्टू डर जाता है और वो उस टाइम पर munjya की बात मानने के लिए राजी हो जाता है। लेकिन अगले दिन जब सुबह होती है तब दिन का टाइम आते ही munjya गायब हो जाता है। और वैसे यहाँ पर हमें ये चीज भी पता लगती है कि munjya सिर्फ रात को ही आता है और रात को ही रहता है, बाकी दिन होते ही वो गायब हो जाता है और इसीलिए दिन के टाइम में वो कभी भी बिट्टू के पास नहीं आ सकता। यहाँ पर बिट्टू अब काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और इसीलिए वो अपने सरदार दोस्त स्पीलबर्ग से हेल्प मांगता है। इसके बाद ही स्पीलबर्ग बिट्टू को लेकर सीधा भूत भगाने वाले एक आदमी के पास जाता है और भूत भगाने वाले ये आदमी और कोई नहीं बल्कि साउथ के फेमस एक्टर सत्यराज होते हैं, यानी कि अपने बाहुबली के कटप्पा। यहाँ पर आने के बाद ही बिट्टू और स्पीलबर्ग दोनों कटप्पा से मिलते हैं, जिनका इस मूवी के अंदर नाम होता है एल्विस प्रभाकर और इसीलिए आसानी के लिए हम यहाँ पर सिर्फ इन्हें एल्विस बोलेंगे। एल्विस से मिलने के बाद ही वो उन्हें सब कुछ बताते हैं और फिर इसके बाद ही बिट्टू एल्विस को अपनी पीठ पर का निशान दिखाता है और बिट्टू की पीठ पर एक हाथ का निशान होता है और ये हाथ का निशान munjya का होता है। यहाँ पर एल्विस जैसे इस हाथ के निशान को देखता है वैसे वो समझ जाता है कि ये निशान munjya का है और इसीलिए वो बिट्टू से कहता है कि तुम्हें जो परेशान कर रहा है वो munjya है। उनके मुंह से इस बात को सुनते बिट्टू हैरान रह जाता है, क्योंकि बिट्टू अपने मन में ये सोचता है कि उसने अभी तक उन्हें खुद से munjya के बारे में बताया नहीं था, लेकिन एल्विस ने munjya के हाथ का निशान देखते ही munjya के बारे में पता लगा लिया। इसके बाद ही एल्विस अपने रूम से एक बड़ा सा स्क्रॉल लेकर आता है और उसके अंदर काफी सारे पुराने पेपर्स होते हैं जिनके अंदर पुरानी कथाएं लिखी होती हैं और उन पर कई सारी चित्रकला बनी होती है। वो सब दिखाकर एल्विस उन्हें बताता है कि पुरानी कथाओं के हिसाब से munjya एक पावरफुल भूत होता है। असल में जब भी किसी ब्राह्मण बच्चे का मुंडन होता है और वो अपने मुंडन होने के दस दिन के अंदर ही मर जाता है, तब वो एक ऐसा ताकतवर ब्रह्म राक्षस बनता है जो कि munjya कहलाता है। और वैसे तो मंत्रों के इस्तेमाल से munjya को कैद किया जा सकता है, लेकिन अगर उस munjya को कोई ऐसा इंसान मिल जाए जो कि उसी के परिवार या वंशज का हो, तो munjya उसके जरिए खुद को कैद से निकाल सकता है। और सिर्फ यही नहीं, उसके मन में जो इच्छा बाकी रह गई है वो अपनी उस वाली इच्छा को पूरा करने के लिए भी उस आदमी का इस्तेमाल कर सकता है। और इस टाइम पर तुम्हारा munjya तुम्हारे साथ ऐसे ही कर रहा है। लेकिन ये सब सुनने के बाद ही बिट्टू एल्विस से पूछता है कि अब आखिरकार munjya क्या करना चाहता है और एक्चुअली में हम लोग उसे रोक कैसे सकते हैं। इस पर एल्विस उसे बताता है कि ये munjya बहुत ज्यादा शक्तिशाली होते हैं और इसीलिए जब तक ये अपने ब्रह्म राक्षस के रूप में है तब तक इन्हें मारा नहीं जा सकता है। लेकिन हाँ, तुम जिस munjya की बात कर रहे हो उसे शादी करनी है और शादी करने के लिए उसे एक विधि को अपनाना पड़ेगा। इस विधि को करने के लिए वो तुमसे कहेगा कि वो जिस लड़की से शादी करना चाहता है तुम लोग उसे लेकर सीधा उसी पेड़ के पास पहुंच जाओ जिस पेड़ में उसे कैद किया गया था। और वहां पर आने के बाद ही वो तुमसे ये भी कहेगा कि तुम उसके लिए किसी बकरी को पकड़ कर लाओ और जब तुम बकरी को भी ले आओगे तब वो तुम्हें बकरी के सर पर एक निशान बनाने के लिए कहेगा, जो निशान कुछ ऐसा दिखता है। और हाँ, तुम उसके वंशज के हो, इसीलिए वो तुमसे कहेगा कि तुम इस निशान को अपने खून से बनाओ, क्योंकि खून से बनाने के बाद ही वो निशान काम करेगा। और तुम जैसे अपने खून से उस बकरी के सर पर निशान बनाओगे वैसे मुझे अपने आप को उस बकरी में डाल लेगा और फिर उसके बाद वो उस लड़की से शादी करेगा। और एक बार जैसे उसने शादी कर ली वैसी वो लड़की भी मारी जाएगी, जिसके बाद munjya उस लड़की की आत्मा को लेकर चला जाएगा और वो हमेशा हमेशा के लिए उस लड़की की आत्मा को अपने साथ रखेगा। और यही इस munjya का मकसद है। हालांकि इसके आगे एल्विस उन्हें बताता है कि इस दौरान वो लोग munjya को मार सकते हैं, लेकिन हाँ, munjya को तभी मारा जा सकता है जब munjya अपने आप को बकरी के शरीर में डाल देगा। लेकिन उनके पास काफी कम टाइम होगा, क्योंकि जैसे munjya बकरी के शरीर में आएगा वैसी वो लड़की से शादी करने लगेगा और अगर उसने शादी कर ली तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। इसीलिए जैसी munjya अपने आप को बकरी में डाले, उन लोगों को वैसे उस बकरी को मार देना होगा, क्योंकि जैसी वो बकरी मारी जाएगी वैसे उसके साथ ही munjya भी खत्म हो जाएगा। हालांकि एल्विस उन सबको प्लान समझाने के बाद ही उनसे ये भी कहता है कि इस प्लान को अंजाम देने में वो भी उनका साथ देगा। अब इसके बाद ही बिट्टू ये समझ जाता है कि अब उसे क्या करना है और इसीलिए जैसे इसी रात को munjya उसके पास आता है वैसे वो munjya से कहता है कि वो munjya की शादी बेला से करवाने के लिए राजी है और वो शादी करवाने के लिए बेला को गाँव लेकर जाएगा। इसके बाद ही बिट्टू बेला से मिलता है और वो बेला के सामने बहाना करके उसे अपने गाँव लाने के लिए राजी कर लेता है, जिसके बाद बिट्टू, बेला और उसका दोस्त स्पीलबर्ग तीनों उसके गाँव जाते हैं। बेला को गाँव लाने के बाद बिट्टू उसे नारियल पानी पिलाता है, लेकिन वो उस नारियल पानी में शराब मिला देता है, जिस वजह से जैसी बेला उसे पीती है वैसी बेला नशे में आ जाती है और इसलिए बिट्टू जल्दी से बेला को लेता है और अपने दोस्त स्पीलबर्ग के साथ मिलकर सीधा चिंटुकवाड़ी में आता है। हालांकि इन सब के दौरान ही हम ये देखते हैं कि गांव में बिट्टू की जो कजन सिस्टर होती है यानी कि रोको, वो भी munjya को देख लेती है और अब क्योंकि वो भी सेम खानदान से है इसलिए वो भी munjya को देख पाती है। इसलिए बिट्टू रोको को सबको समझाता है और उसे भी अपने प्लान में शामिल कर लेता है, जिसके बाद ही वो सब लोग मिलकर एक बकरी उठाते हैं और सारी चीजों को लेकर सीधा बरगद के पेड़ के नीचे पहुंचते हैं। और यहाँ पर आने के बाद ही जैसा एल्विस ने बोला था munjya बिल्कुल वैसा ही बोलता है और वो बिट्टू से कहता है कि वो बकरी के सर पे अपने खून से इस तरह के निशान को बना दे और फिर बिट्टू जैसे अपने खून से उसके सर पे ऐसा निशान बनाता है वैसी munjya बकरी की बॉडी में अपना शरीर डाल लेता है। लेकिन जैसी वो बकरी की बॉडी में आता है और शादी करने आता है वैसे बिट्टू उस बकरी को पकड़ लेता है और वो उसे काटने लगता है, लेकिन वो उस पर हमला करता है कि उससे पहले हम ये देखते हैं कि बेला जो कि नशे की हालत में थी वो बिट्टू को ऐसा करने से रोक देती है और वो नशे की हालत में उससे कहती है कि ये बकरी मेरा पति है, मेरी शादी हो रही है इससे, तुम इसे मार के रहे हो, इसे मत मारो। और बेला ये सब इसीलिए बोल रही होती है क्योंकि वो नशे में होती है, लेकिन उसके ऐसा करने की वजह से बिट्टू munjya को मार नहीं पाता है। हालांकि इस टाइम पर ही हम ये देखते हैं कि उस बकरी के सर पे जो निशान बना होता है वो निशान बेला के शरीर में चिपक जाता है, जिस वजह से बेला के शरीर पर भी वैसा निशान बन जाता है। हालांकि तभी बिट्टू को एल्विस की कई भी बातें याद आती है और एल्विस ने उससे कहा था कि जब वो बकरी के सर पर अपने खून से निशान बनाएगा तब उसे इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि वो निशान बकरी के सर के अलावा और कहीं पर भी ना बने, खास करके किसी इंसान पर तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो munjya सीधा उसकी बॉडी में घुस जाएगा। और यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में हम ऐसा ही देखते हैं क्योंकि जैसे बकरी का सर बेला की बॉडी पर लगता है और बेला के शरीर पर वो निशान चिपकता है वैसे ही munjya सीधा बेला के अंदर घुस जाता है और फिर जैसी वो बेला के अंदर आता है वैसी वो देखने में बहुत डरावनी हो जाती है और वह बिट्टू से कहती है कि उसने उसे मारने की कोशिश की है, जिसका मतलब उन सबने munjya को धोखा दिया है और इसलिए munjya उन सबको मार देगा। और फिर ये बोलकर munjya जो कि बेला की बॉडी में होता है वो सब पर अटैक कर देता है। अब munjya से बचने के लिए बिट्टू, रुकू और स्पीलबर्ग तीनों वहां से भाग जाते हैं और वो चिंटुकवाड़ी से भागकर सीधा रुकू के घर में घुस जाते हैं, लेकिन munjya पीछा करते हुए वहां भी पहुंच जाता है। अब हालांकि मैं आपको बता दूं कि वैसे तो ये काफी हॉरर सीन होता है, लेकिन जैसा कि स्त्री मूवी के एंड में हमने देखा था कि वहाँ हॉरर के साथ साथ कॉमेडी भी हो रही थी, ठीक बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी हॉरर के साथ साथ काफी कॉमेडी हो रही होती है। इसी टाइम पर बिट्टू एल्विस को भी अपने पास बुला लेता है। हालांकि इस टाइम पर ही हम ये देखते हैं कि इन सारी भागा दौड़ी के दौरान ही वो निशान बिट्टू के चाचा के सर पर भी बन जाता है, जिस वजह से munjya बेला की बॉडी से निकलकर सीधा बिट्टू के चाचा की बॉडी में घुस जाता है और अब उसके बाद ही वो सब पर हमला करने लगता है। सबको ठिकाने के बाद ही munjya जो कि बिट्टू के चाचा की बॉडी में था वो सीधा बेला को पकड़ता है और उसे लेकर सीधा चिंटुकवाड़ी में जाता है। लेकिन ये देखकर बिट्टू उनका पीछा करता है और वो उनके पीछे पीछे जाता है। हालांकि रास्ते में वो उसी जगह पर पहुंच जाता है जिस जगह पर munjya ने उसकी दादी को मारा था। लेकिन वहां पर आते बिट्टू ये देखता है कि उसकी दादी के हाथों में जो चाबुक होता है वो बिल्कुल उसी जगह पर होता है जिस जगह पर उसकी दादी की मौत हुई थी। और जाहिर है ये चाबुक जैसी छड़ी वही छड़ी होती है जिससे कि munjya को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। और इसीलिए बिट्टू उसे उठा लेता है और उसे लेकर सीधा चिंटुकवाड़ी में पहुंचता है। चिंटुकवाड़ी में पेड़ के पास आते हुए देखता है कि वहां पर munjya बेला से शादी करके उसकी आत्मा को अपने साथ ले जाने की तैयारी कर रहा है। लेकिन तभी ये सब देखकर वो बेला को बचाने की कोशिश करता है और उस चाबुक जैसी छड़ी से munjya पर अटैक करता है। हालांकि इस दौरान बिट्टू उस पर काफी हमले करता है, लेकिन तब भी munjya काफी ज्यादा पावरफुल होता है और इसीलिए वो बिट्टू को उठा उठाकर फेंकता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि बिट्टू फाइट करते हुए किसी तरह से अपने चाचा की पीठ पर वही निशान बना देता है जिस निशान से munjya शरीर बदलता है। और फिर चाचा की पीठ पर निशान बनाने के बाद ही बिट्टू जल्दी से वो निशान पेड़ पर भी बना देता है। और फिर जैसे ही वो पेड़ पर निशान बनाता है वैसे हम ये देखते हैं कि munjya बिट्टू के चाचा की बॉडी से निकल जाता है और वो सीधा पेड़ की बॉडी में घुस जाता है। मतलब कि अब munjya पेड़ के अंदर आ जाता है। और अब बिट्टू को और बेला को ऐसा लगता है कि उन लोगों ने munjya को पेड़ के अंदर कैद कर दिया है। लेकिन अब क्योंकि munjya बहुत ज्यादा पावरफुल था इसीलिए munjya पेड़ के अंदर आने के बाद भी पूरे पेड़ को कंट्रोल करता है और वो पेड़ की टहनियों से उन सबको पकड़ने लगता है। लेकिन तभी बेला ये देखती है कि उस बरगद के पेड़ के पास ही एक लालटेन रखा है जिसके अंदर काफी सारा मिट्टी का तेल है और इसीलिए बेला किसी तरह से उसे उठाती है और उसे लेकर सीधा पेड़ के ऊपर मारती है जिससे कि पेड़ के ऊपर मिट्टी का तेल लग जाता है। और फिर तभी बिट्टू ये देखता है कि उसके पास भी एक लकड़ी है जो कि जल रही है और असल में ये वही लकड़ी होती है जिस लकड़ी को उन्होंने पहले रखा होता है, यानी कि उस टाइम पर जिस टाइम पर वो लोग munjya और बेला की शादी करवा रहे थे। और इसीलिए बिट्टू उस जलती लकड़ी को उठा लेता है और उससे सीधा पेड़ में आग लगा देता है। पेड़ में जैसी आग लगती है वैसी हम ये देखते हैं कि पूरा पेड़ जलने लगता है और पेड़ के साथ साथ munjya भी जलने लगता है। और इसीलिए बिट्टू munjya की पकड़ से खुद को छुड़वा लेता है और वो बेला के साथ सीधा पेड़ से काफी दूर आ जाता है, जिसके बाद वो और बेला दोनों चिंटुकवाड़ी से निकल जाते हैं। और इधर ये पेड़ काफी ज्यादा जल जाता है और हमें दिखाया जाता है कि अब munjya खत्म हो चुका है। इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है और बिट्टू भी बेला को लेकर पुणे आ जाता है। पुणे आने के बाद ही बेला उसे बताती है कि अब वो अपने काम के सिलसिले में ब्राजील जा रही है और इसीलिए अब वो कई साल बाद वापस आएगी। लेकिन बेला के जाने से पहले बिट्टू उसे I love you कहता है और वो बेला से कहता है कि वो उससे सालों से प्यार करता है। लेकिन यहाँ पर बेला बिट्टू से कहती है कि वो बिट्टू से प्यार नहीं करती और वो बिट्टू को अपना दोस्त समझती है। पर यह सुनकर बिट्टू से कहता है कि अगर वो उसे अपना दोस्त मानती है तो वो उसका दोस्त बनकर ही रहेगा, क्योंकि वो munjya नहीं है जो उससे जबरदस्ती शादी करेगा। और फिर उसके ये बोलने के बाद ही ये सीन चेंज होता है और हम डायरेक्टली munjya के पेड़ को देखते हैं। यहाँ हम ये देखते हैं कि munjya के पेड़ की कटाई चल रही है और कुछ लोग मिलकर इस पेड़ को काट रहे हैं। लेकिन अगले पल हम ये जानते हैं कि munjya मरा नहीं है और वो अभी भी जिंदा है और हमें यहाँ पर munjya की झलक भी दिखती है। लेकिन इसके बाद ही मूवी एंड हो जाती है। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर आप सभी ने स्त्री मूवी देखी है तो वहां पर आप सबने नोटिस किया होगा कि उस मूवी के एंड में भी स्त्री जिंदा बच जाती है और इसीलिए यहाँ पर भी इस मूवी में दिखाया गया है कि यहाँ पर भी munjya जिंदा बच गया है। सो इसीलिए हो सकता है कि आने वाली मूवीज के अंदर इन सबका एक साथ इस्तेमाल किया जाए। अब हालांकि जैसी इस मूवी की स्टोरी एंड होती है वैसी मूवी के एंड सीन में एक पोस्ट क्रेडिट सीन आता है और ये वाला पोस्ट क्रेडिट सीन भेड़िया मूवी से कनेक्टेड होता है, क्योंकि पोस्ट क्रेडिट सीन के अंदर हम वरुण धवन को देखते हैं जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही भेड़िए से इंसान बने होते हैं। और इसीलिए यहाँ पर वरुण धवन के पास उसका दोस्त जाना आता है और वो उसे कपड़े देता है। लेकिन इसके बाद ही मूवी खत्म हो जाती है।
सो दोस्तों, यही थी वीडियो munjya movie की स्टोरी के ऊपर। आप सभी को इस मूवी की स्टोरी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट्स के अंदर जरूर बताएं, और अगर आप सभी का कोई और रिकमेंडेशन हो तो आप वो भी मुझे कमेंट्स के अंदर बता सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ ऐसी किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।